दोस्तों, दिन शुक्रवार 11 जून को गांव मूसा जिला मानसा में शुभदीप सिंह का जन्म हुआ और शुभदीप ट्वेल्थ कक्षा में साइकिल पे स्कूल जाया करता था। ट्वेल्थ पास करने के बाद शुभदीप लुधियाना के जीएनई कॉलेज में बीटेक करने लग गया और कॉलेज में ही अपने फ्रेंड्स को ऊंची आवाज में सॉन्ग सुनाया करता था, जहां से शुभदीप सिंह का सिद्धू मूसेवाला बनने का सफर शुरू हो गया। सन 2016 में सिद्धू का लिखा हुआ गीत निंजा ने गाया। बीटेक पूरी करके सिद्धू आईएल्ट्स करने के बाद स्टडी बेस पे कनाडा में चला गया और वहीं पे सिद्धू ने अपना पहला सॉन्ग जी वैगन रिलीज किया। इस गाने को लोगों ने बहुत प्यार दिया, बट बहुत लोगों ने उसका मजाक भी बनाया। लेकिन सिद्धू ने अपने सिंगिंग के सफर को जारी रखा और उसके बाद सिद्धू के लगातार बहुत सॉन्ग्स आए और उनके मिलियंस में व्यूज गए और केवल दो साल में सिद्धू पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री का सबसे फेमस सिंगर बन गया। बट सिद्धू के हेटर्स की भी गिनती दिन भर ज्यादा होती गई। जब सिद्धू स्टार बनने के बाद अपने गांव मूसा में वापस आया तो उसके माँ बाप और फैंस ने सिद्धू का एक राजा की तरह welcome किया। इतना प्यार देखकर सिद्धू की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। सिद्धू को फक्र था कि दिन रात मेहनत करके एक किसान का बेटा आज स्टार बन गया। बट कुछ लोग ऐसे भी थे जो सिद्धू को जान से मारने की धमकी लगातार दे रहे थे। सिद्धू उनकी परवाह नहीं करता था और एक आजाद पंछी की तरह जिंदगी जीता था। सिंगिंग में टॉप रहने के बाद सिद्धू पॉलिटिक्स में भी आया और लोगों के बीच रहा। बट फिर 29 मई 2022 दिन रविवार को वो काला दिन आया जब सिद्धू अपनी थार में अपने दो दोस्तों के साथ अपनी मौसी से मिलने के लिए निकला और रास्ते में गांव जवाहरिका में सिद्धू की थार पर कुछ गैंगस्टर्स ने गोली चलाना शुरू कर दिया और सिद्धू को उन गैंगस्टर्स ने 30 गोलियां मारी। फिर सिद्धू को हॉस्पिटल में भी लजाया गया, बट डॉक्टर्स ने सिद्धू को मृतक बता दिया। सिद्धू 28 साल की उम्र में ही इस दुनिया को अलविदा कह गया। हालांकि सिद्धू इस दुनिया में नहीं है, बट सिद्धू उनके चाहने वाले करोड़ों फैंस के दिल में हमेशा जिंदा रहेगा। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टेड वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.